Success Warrior चैनल में आप सभी का स्वागत है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। आइए चलते हैं, प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। यस, इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। करा मिलान करिए। Land holder society S N Banerjee, British India society Anand Mohan Bose, Indian society William Adams और, अ, इंडियन एसोसिएशन द्वारकानाथ टैगोर। मुझे उम्मीद है कि आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा और आप लोग इसको मिला रहे होंगे। I hope कि आप लोगों ने मिला भी लिया होगा। इसका सही आंसर है आपका, आ, इसको हम लोग मिलाते हैं, देखते हैं कि इसका सही आंसर क्या हो सकता है। Land holder society Dwarikanath Tagore ji इससे संबंधित थे और ब्रिटिश इंडियन सोसाइटी इसका विलियम एडम्स थे। इंडियन सोसाइटी जो आपका है इसका आनंद मोहन बोस थे और इंडियन एसोसिएशन जो सबसे प्रमुख संस्था थी congress के गठन के पहले इसके एस एन बनर्जी थे। इस हिसाब से इसका जो आंसर होगा वो ए फिट बैठेगा। ये क्या होगा? फिट बैठेगा। अगला कह रहा है फिर मिलाइए, कह रहा है कि अब यहाँ हम लोग मिलाते हैं, कहता है कि इंडियन लीग, क्लियर। फिर से हम लोग इस क्वेश्चन को देखते हैं। Indian League Sisir Kumar Ghosh, Indian Society Anand Mohan Bose, Bharatiya Rashtriya Udarvadi Sangh Syed Ahmad, sorry Bharatiya Rashtriya Udarvadi Sangh Syed Ahmad नहीं होंगे, इसका होगा Surendranath Banerjee. United India Patriotic Association sir ये होगा सर सैयद अहमद। ये डी वाला को जो ये आता भी है, काफी बार पूछा गया है, इसको आप लोग देख लीजिएगा, ये राइट आंसर है। आगे लिखिए, आगे देखिएगा क्या सुमेलित नहीं है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल सत्रह सौ चौरासी, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बॉम्बे अठारह सौ चार, Royal Asiatic Society of Great Britain अठारह सौ तेईस, land holder society land holder society of Bengal अठारह सौ चौवालीस। तो अभी हम लोगों ने वहाँ पे डेट का चर्चा किया था कि लैंड होल्डर्स, आप लोग देख ट्रिक मार अपना कमेंट, कमेंट बॉक्स में रहिएगा। इसकी स्थापना अठारह सौ अड़तालीस में थी, यही सुमेलित नहीं है, बाकी सब सुमेलित है, ठीक है ना। अठारह सौ अड़तालीस में लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना हुई थी। अब आइए, भारतीय राष्ट्रीय congress की स्थापना कब हुई थी? इसका आंसर अठारह सौ पचासी, अठारह सौ छियासी, अठारह सौ सतासी, अठारह सौ अट्ठासी। आप ट्रिक मार चुके होंगे, ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है। अठारह सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय congress के संस्थापक थे एक असैनिक अधिकारी, विज्ञानी, सामाजिक कार्यकर्ता, मिलिट्री कमांडर। तो एलन एक्टिवियन होम जो थे यह आईसीएस थे, एक असैनिक अधिकारी थे, यानी कि वो, अ, उसमें ब्रिटिश इंडिया, ब्रिटिश इंडिया में दो प्रकार के अधिकारी होते थे, एक सैनिक अधिकारी, एक असैनिक अधिकारी। तो एलन एक्टोवियन होम एक असैनिक अधिकारी थे।
याद रखिएगा, अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय congress के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया? आपका आंसर कमेंट बॉक्स में आ जाना चाहिए, उतना समय मैं आपको दे रहा हूं, वह है 72। और 72 लोगों ने भारत के प्रथम congress के प्रथम अधिवेशन में भाग लिया था, जिसमें ज़्यादातर हमारे पत्रकार थे और वकील लोग थे। प्रथम राष्ट्रीय congress का अधिवेशन कहाँ हुआ था? कलकत्ता, लाहौर, मुंबई, पुणे। प्लीज़ अगर आप वीडियो मत छोड़िएगा, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ? आप कहेंगे कि यह अधिवेशन बम्बई, बम्बई में हुआ, मुंबई में हुआ, होना था पुणे में, चूंकि वहाँ प्लेग फैला हुआ था, साथ ही वहाँ कैंसिल कर दिया गया था। भारतीय राष्ट्रीय congress की स्थापना की थी ए ओ ह्यूम ने, महात्मा गांधी ने, सदानंद सिन्हा ने, इनमें से कोई नहीं। तो आपका सीधा आंसर ए ओ ह्यूम, आपका सीधा आंसर क्या होगा? A O Hume, answer A. आप लोग यह टेस्ट आपका मूल्यांकन करेगा और इसका कोई उद्देश्य नहीं है विशेष। अब बस आपको देखना कि अभी आपको और कितने मेहनत की जरूरत है। भारतीय राष्ट्रीय congress की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? Lord Ripon, Lord Lytton, Lord Canning, Lord Dufferin. बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछा गया है, लॉर्ड डफरिन था। किसने congress को सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधि बताते हुए उसका मजाक उड़ाया था? Ripon, Lord Dufferin, Curzon, Lord Wellesley. तो आप कहेंगे कि डफरिन ने ही congress का मजाक उड़ाया था। लॉर्ड कर्जन का स्टेटमेंट है कि लॉर्ड कर्जन ने यह कहा था कि मैं चाहता, मेरी दिली इच्छा है कि congress की मृत्यु मेरे सामने ही हो। ओके, भारत भारतीय राष्ट्रीय congress के पहले अध्यक्ष कौन थे? A O Hume, W C Banerjee, Dadabhai Naoroji, इनमें से कोई नहीं। यह भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, मुझे मालूम है कि आपने आंसर अब तक लिख लिया है। इसका आंसर है डब्ल्यू सी बनर्जी। अगला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय congress का अठारह सौ पचासी में महासचिव कौन था? A O Hume, Dadabhai Naoroji, W C Banerjee, Firoz Shah Mehta. Please आप लोग आंसर लिखते रहिएगा। ए होगा A O Hume. Video skip मत करिएगा चूंकि ये आपके भविष्य का सवाल है। कह रहा कि भारतीय राष्ट्रीय congress के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? Abul Kalam Azad, Rafi Ahmad Kidwai, M A Ansari, Badruddin Tyabji. मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को अब तक ये आंसर मालूम चल गया होगा। इसके आंसर थे बदरुद्दीन तैयबजी और यह मद्रास अधिवेशन था। अगर आपसे कभी कौन सा अधिवेशन पूछ दिया तो आप कहेंगे यह मद्रास अधिवेशन था। congress के समर्थन प्राप्ति करने के उद्देश्य से अठारह सौ नवासी में एक समिति स्थापित की गई थी। निम्न में उस समिति का सभापति कौन था? याद रखिएगा, ये डेट याद रख लीजिएगा। प्रश्न पढ़ते समय हमें प्रश्नों में भी प्रश्न खोज लेना चाहिए। अठारह सौ नवासी सर डब्ल्यू वेडरबर्न, मी मी Digby, Dada Bhai Naoroji, W C Banerjee. तो याद रखिएगा मी डिग्बी थे। राइट आंसर है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भारतीय राष्ट्रीय congress के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? गणेश आगरकर, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता। तो आपका प्रॉपर आंसर है दादा भाई नौरोजी। आगे चलते हैं, प्रश्न को लेकर हम लोग आगे बढ़ते हैं। पूरा प्रश्न सॉल्व करिए, जो सीरियस स्टूडेंट हैं वो वीडियो के अंत तक बने रहेंगे। निम्नलिखित में कौन भारतीय राष्ट्रीय congress के स्थापना अधिवेशन में उपस्थित नहीं था? दादा भाई नौरोजी, जी सुब्रमण्यम अय्यर, जस्टिस रानाडे, सुरेंद्र बनर्जी। याद रखिएगा ऐसा क्वेश्चन बार बार पूछता है। सुरेंद्र नाथ बनर्जी शामिल नहीं थे चूंकि उसी समय उनके इंडियन एसोसिएशन की भी बैठक चल रही थी, इसलिए ये शामिल नहीं हो पाए थे। भारतीय राष्ट्रीय congress का प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष कौन था? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। A O Hume, George Yule, Alfred Webb, Annie Besant. निर्वाचित आप कहेंगे जॉर्ज यूले था और ये इलाहाबाद अधिवेशन में था। कहाँ था? इलाहाबाद अधिवेशन में था। निम्नलिखित में कौन एक भारतीय राष्ट्रीय congress से कभी संबद्ध नहीं रहा? फिरोज शाह मेहता, हकीम अजमल खां, खान बहादुर गफ्फार खां, सर सैयद अहमद। आपका राइट आंसर आप ट्रिक लगा चुके होंगे, सर सैयद अहमद। निम्न कथनों पर विचार करें। भारतीय राष्ट्रीय congress की प्रथम महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू थी। नंबर एक, भारतीय राष्ट्रीय congress के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। ये I S पंद्रह का क्वेश्चन है। अब सोचिए कि भारतीय राष्ट्रीय congress, अब तक आप लोगों ने आंसर लगा दिया होगा। अब इस आंसर को हम लोग चेक करते हैं। याद रखिएगा, प्रथम महिला अध्यक्ष कभी भी सरोजिनी नायडू नहीं थी, ये प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी। अगर यहाँ भारतीय महिला अध्यक्ष होता तब स्टेटमेंट सही होता, क्योंकि प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। और यह स्टेटमेंट सही है कि मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे, यानी कि ऑप्शन केवल दो सही है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, लाल बाल त्रिगुट का कौन व्यक्ति भारतीय राष्ट्रीय congress का अध्यक्ष नहीं हुआ? याद रखिएगा, बाल गंगाधर तिलक बहुत बड़े नेता थे congress के, लेकिन ये कभी भी अध्यक्ष नहीं बन पाए। और इनके बारे में एक चीज और आपको जानना है कि जैसे ही असहयोग आंदोलन शुरू हुआ वैसे उसी दिन इनकी मृत्यु हो गई थी और कहा जाता है कि आंदोलन को बहुत बड़ा आघात पहुंचा था। अगर कभी आपसे ऐसा भी प्रश्न पूछ दे कि असहयोग आंदोलन शुरू होते किसकी मृत्यु हो गई थी, वह बाल गंगाधर तिलक थे। क्लियर? I hope कि आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा। अब आप लोग देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किसने कहा था कि congress आंदोलन न तो लोगों द्वारा प्रेरित था, न ही यह उनके द्वारा सोचा था, योजनाबद्ध किया गया था। Lord Dufferin, sir Syed Ahmad, Lala Lajpat Rai, Lord Curzon. तो सर सैयद अहमद इसका राइट आंसर है, इसको याद करिए, रट्टा मारिए, अब रट्टा मार चलेगा।
अखिल भारतीय congress की प्रथम महिला अध्यक्षा थी नलिनी सेन गुप्ता, सरोजिनी नायडू, एनी बेसेंट, कादम्बनी बोस। तो आपका आंसर आपको मालूम होना चाहिए कि एनी बेसेंट थी। यह 1917 में कलकत्ता अधिवेशन में प्रथम अध्यक्षा चुनी गई थी और सरोजिनी नायडू भारत की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। इसमें अंतर रखिएगा। निम्नलिखित में से किस अधिवेशन के लिए congress ने पहली बार एक महिला अध्यक्ष चुना था? तो अभी जस्ट हम लोगों ने चर्चा किया है, कलकत्ता अधिवेशन 1917, गया अधिवेशन 1922, इलाहाबाद अधिवेशन 1921, लखनऊ अधिवेशन 1916। आप कहेंगे कलकत्ता अधिवेशन 1917 में एनी बेसेंट को चुना गया था। याद रखिएगा। भारतीय राष्ट्रीय congress ने अधोलिखित में से किस अधिवेशन में समाजवादी पद्धति का लक्ष्य बनाया था? जयपुर अधिवेशन 1948, नासिक अधिवेशन 1950, अवाड़ी अधिवेशन 1955, नागपुर अधिवेशन उन्नीस सौ उनसठ। तो I hope कि अब तक आप लोग प्रश्न पढ़ भी लिए होंगे, मैंने चूंकि बोला है तो और सुन भी लिए होंगे। इसका राइट आंसर होगा अवाड़ी अधिवेशन 1955। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यह एक बार ias pre में भी पूछा जा चुका है क्योंकि और इसके जो अध्यक्ष, अध्यक्ष थे उनको आप लोग पेन पे लिख लीजिए, उच्छंगराव नवल राय ढेबर। एक बार और मैं पूछ बोल रहा हूं, उसको लिख लिए, उच्छंगराव नवल राव ढेबर इसके अध्यक्ष थे। अब देखिए, भारतीय राष्ट्रीय congress के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने कहा था स्वराज मेरा जन्म से अधिकार है, मैं उसे लेकर रहूंगा? बनारस अधिवेशन, कलकत्ता अधिवेशन, सूरत अधिवेशन, लखनऊ अधिवेशन 1916। याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक तो ये स्टेटमेंट किसने कहा ये भी बार बार पूछा जाता है, तो आपका आंसर होगा तिलक ने कहा था। इसका राइट आंसर होगा लखनऊ अधिवेशन। इसे congress लीग अधिवेशन भी कहा जाता है 1916 में। मजूमदार, अंबिकाचरण मजूमदार इसके अध्यक्ष थे। ये बराबर पूछा जाता है लखनऊ अधिवेशन। congress का 27वां अधिवेशन याद रखिएगा कहाँ हुआ था, ये चूंकि बिहार PCS का प्रश्न है, तो भागलपुर, पटना, रांची आपका आंसर और बांकीपुर, तो आपका जो आंसर है वह है बांकीपुर। 1906 में भारतीय राष्ट्रीय congress कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी के अध्यक्षीय भाषण को उनके बदले में पढ़ा था। याद रखिएगा, प्रश्न को ध्यान से समझिए, दादा भाई नौरोजी के भाषण को उनके बदले में पढ़ा था। फिरोज शाह मेहता, मदन मोहन मालवीय, गोपाल कृष्ण गोखले, मोहम्मद अली जिन्ना। आपका आंसर होगा गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कहीं आप लोग कॉपी कलम पे लिख भी लीजिएगा। 1922 में गया के इंडियन नेशनल congress अधिवेशन के अध्यक्ष थे C R Das, Chittaranjan Das, S N Banerjee, doctor Rajendra Prasad, Hakim Ajmal Khan. Please ध्यान से इस क्वेश्चन पढ़िए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सी आर दास, और इसी गया अधिवेशन के बाद से स्वराज पार्टी का गठन हो गया था 1923 में।
और अध्यक्ष पद से सी आर दास ने त्यागपत्र दिया। इस प्रश्न को ऐसे भी एक बार पूछा गया है कि स्वराज पार्टी के गठन के समय कौन, किस व्यक्ति ने congress के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया था, तो भी आपका आंसर होगा सी आर दास। अमृतसर के राष्ट्रीय congress अधिवेशन में 1919 के प्रस्ताव के अनुसार महात्मा गांधी द्वारा congress का नया संविधान लिखने हेतु निम्नलिखित में से किसे उनके सहयोग के लिए चुना गया है? B G Tilak, N C Kelkar, C R Das, I B Sen. A दो चार, एक दो, तीन चार, एक तीन। अब इसको लगाइए, आंसर होगा एन सी केलकर और आई बी सेन, दो और चार। इसका राइट आंसर है दो और चार। I hope कि आप लोगों को ये समझ में आया होगा। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, इसे शेयर करें। धन्यवाद।